तो गाइस हमने बात कर ली यार कि जेठालाल ने कुछ ऐसी गलती करी है जिससे बबीता जी को काफ़ी बड़ा लॉस हो सकता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कैसे हो सकता है कि सिर्फ जेठालाल की गलती से बबीता जी का नुकसान होने वाला हो। तो रिसेंट एपिसोड में हमने देखा कि बबीता जेठालाल से रिक्वेस्ट करती है कि उसे कैसे भी करके एक दिन में ही वो कार चाहिए ताकि वो अय्यर को सरप्राइज कर सके। और जेठालाल कहता भी है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, लेकिन फिर बबीता जेठालाल को इमोशनल ब्लैकमेल करके जेठालाल को राज़ी कर लेती है। तो अब दोस्तों ये कार जल्दी लेने के चक्कर में जेठालाल उस कूपन से हाथ धो सकता है और प्रॉब्लम तो दोस्तों तब बढ़ जाएगी जब जेठालाल के पास कोई सबूत ही नहीं होगा कि वो बबीता का कूपन है।